Hi Everyone, नमस्ते। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ गणेश चतुर्थी पर बनने वाले गणपति बप्पा को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाले मोदक की रेसिपी। ये मोदक हमारे ट्रेडिशनल जो महाराष्ट्रियन मोदक होते हैं, जिसे हम ukadiche modak यानी कि steamed modak भी कहते हैं। ukadiche modak बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले हम इसकी स्टफिंग रेडी करेंगे, जिसके लिए यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई लिया है, उसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा सा घी और इसमें हम कटे हुए ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे फ्रेश कोकोनट। नारियल को हमें बस एक से दो मिनट के लिए भूनना है और जिसके बाद हम इसमें डाल देंगे गुड़। तो यहाँ पर मैं गुड़ का पाउडर यूज़ कर रही हूँ। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए और हमें इस बात का ध्यान रखना है कि जो गुड़ है वो बहुत अच्छे से पिघल जाए। इसके बाद मैं फ्लेवर के लिए इसमें ऐड कर रही हूँ जायफल। आप चाहें तो यहाँ पर इलायची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। तो जायफल मैंने बस चुटकी भर यूज़ किया है यहाँ पर। तो यहाँ पर हमारी जो स्टफिंग है वो बनकर रेडी है। इसमें अगर आप चाहें तो आप खसखस भी ऐड कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो तिल भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो स्टफिंग है वो अच्छे से रेडी हो गई है। इसके बाद हम मोदक के लिए जो आटा है वो रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक छोटे से पैन में लिया है दो कप पानी। इसमें ऐड करेंगे घी और नमक। पानी में जैसे ही उबाल आ जाए हम गैस के फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसमें चावल का आटा मिला देंगे। अब हमें इसे ढककर दस से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देना है। दस से पंद्रह मिनट के बाद हम आटे को एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे, क्योंकि हमें इसे गूंदना होगा। तो एक बड़े से बर्तन में इसे निकाल लें और इसमें एक या दो चम्मच घी डालकर आटे को अच्छे से गूंद लें। यहाँ पर अगर आपको आटा थोड़ा ड्राई लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो हमारा आटा हमने अच्छे से गूंद लिया है। यहाँ पर सारी चीज़ें हमने तैयार करके रखी है और आज मोदक बनाने के लिए मैं इस सांचे का यूज़ करने वाली हूँ। ऐसा सांचा आपको मार्केट में आराम से मिल जाता है और ऑनलाइन भी ये इजीली अवेलेबल होते हैं। तो इस तरीके से हमें जो सांचा है उसे अच्छे से ग्रीस कर लेना है। यहाँ पर मैं तेल यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो घी भी यूज़ कर सकते हैं। चावल के आटे की एक छोटी सी लोई हमें लेकर इस सांचे में अच्छे से प्रेस करते हुए फैला देना है।
तो इस तरीके से आटा सारा साइड में हम अच्छे से प्रेस कर लेते हैं और जो बीच का यहाँ पर स्पेस होता है उसमें हम डाल देते हैं हमारी स्टफिंग। स्टफिंग भरने के बाद हम थोड़ा सा आटा और लेंगे और इसे अच्छे से सील कर देंगे। और अब हम हमारे जो मोदक है वो सांचे से निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो परफेक्ट मोदक है वो एकदम बनकर तैयार है। और इसी तरीके से हम दूसरा मोदक भी यहाँ पर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा दूसरा मोदक भी यहाँ बनकर तैयार है। और इसी तरह हम अपने सारे मोदक जो है वो इस तरीके से तैयार कर लेंगे। और इसी तरह हम सारे मोदक तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरे सारे मोदक एकदम रेडी हैं और अब हम इन्हें स्टीम करेंगे। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में पानी चढ़ा दिया है और यहाँ पर एक स्टीमर प्लेट है मेरे पास। आपके पास अगर कोई और प्लेट हो स्टीम करने के लिए मोदक को या कोई और स्टीमर हो, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ये प्लेन सिंपल जो स्टीमर वाली थाली आती है वो यूज़ कर रही हूँ और इसे मैंने घी से ग्रीस कर लिया है ताकि जो हमारे मोदक हैं वो जब स्टीम हो तो वो चिपके ना इस प्लेट पर। सारे मोदक को हम इस प्लेट पर लगा देंगे और हर मोदक पर एक मैं केसर का धागा रख रही हूँ। ये जब स्टीम हो जाता है ना तो ये बहुत सुंदर लगता है देखने में। और हम बस एक या दो बूंद घी जो है वो हम सारे मोदक पर डाल देंगे। तो पंद्रह मिनट मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर स्टीम किया है और हमारे मोदक एकदम परफेक्ट तैयार है। इसे हल्का सा ठंडा हो जाने दें, उसके बाद हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमारे सारे मोदक बनकर तैयार हैं। देखने में ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और खाने में ये बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में। अपना ध्यान रखें। बाय।